नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MCQ IQ में। जैसा कि आपको पता है, जो हिस्ट्री ऑफ रेलवे है उसके 500 बेस्ट क्वेश्चन करा रहा हूं मैं, और ये पार्ट फिफ्थ है। इससे पहले वाले पार्ट नहीं देख रहे जरूर देखिए, क्योंकि CBT 2 exam है दिसंबर में, उसके लिए बहुत बेनिफिट है ये सीरीज। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन है आज का, Which of the following place is the National Rail Transportation University located? राष्ट्रीय खेल एवं परिवहन विश्वविद्यालय इनमें से कौन से स्थान पर स्थित है? तो जो नेशनल रेल ट्रांसपोर्टेशन यूनिवर्सिटी है वो कहाँ पर है? वडोदरा। इसका करेक्ट आंसर है वडोदरा। वडोदरा है गुजरात में। जो नेशनल रेल ट्रांसपोर्टेशन इंस्टीट्यूट है N A N R T I, वो इंडिया का first and only transport transportation university है जो कि वडोदरा गुजरात में पड़ती है। याद रखना ये इंडिया की पहली है और एकलौती है जो ट्रांसपोर्टेशन यूनिवर्सिटी है। तो कुछ इंपॉर्टेंट सेंट्रलाइज्ड ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट देखते हैं इंडियन रेलवे के। फर्स्ट है Indian Railway Institute of Civil Engineering I R C I E N. ये कहाँ पर है? सिविल इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट कहाँ है रेलवे का? तो इसका करेक्ट आंसर है पुणे में है और 1988 में बना था। नेक्स्ट है Indian Railway Institute of Electric Engineering. देखिए यहाँ पर सिविल इंजीनियरिंग था और यहाँ पर इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग है। इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग कब बना था? 1988 में। दोनों की एस्टेब्लिश डेट सेम है, मगर जो इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग है ना उसका लोकेशन कहाँ पर है, वो कहाँ पर है? वो नासिक में, नासिक है महाराष्ट्र में। और पुणे कहाँ पर है? पुणे भी महाराष्ट्र में है। तो दोनों याद रखना आप, दोनों का जो हेडक्वार्टर है ना वो अलग है। फिर नेक्स्ट आता है Indian Railway Institute of Mechanical and Electrical Engineering. अब इसमें आ गया इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का पूछेगा, इसकी फाउंडेशन डेट है 1888 में। इसका आ, ये इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? तो जमालपुर बिहार में ये इंस्टीट्यूट है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग जमालपुर बिहार में है। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग पूछेगा, ठीक है। अगर मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग पूछेगा तो जमालपुर बिहार आ जाएगा। सिर्फ इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग पूछेगा नासिक आ जाएगा। अगर सिर्फ सिविल इंजीनियरिंग पूछेगा तो पुणे आ जाएगा। तीनों का लोकेशन है ना, तीनों अलग लोकेशन में, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे में आप कंफ्यूज हो सकते हो। फिर नेक्स्ट आता है Indian Railway Institute of Signal Engineering and Telecommunication. ये 1958 में बना था। कहाँ पर है ये? सिकंदराबाद। सिकंदराबाद है तेलंगाना, तेलंगाना में पड़ता है सिकंदराबाद। नेक्स्ट है National Academy of Indian Railway N A I R. ये वडोदरा गुजरात में है, 1930 में बना था। यहाँ पर क्या, यहाँ पर तीन चीजों की ट्रेनिंग होती है। जो, जो भी इंडियन रेलवे की सिविल सर्विस एग्जाम निकालता है उसकी ट्रेनिंग होती है, इंजीनियरिंग ट्रेनिंग होती है, और मेडिकल फील्ड जो डॉक्टर वगैरह होते हैं रेलवे के, उनकी ट्रेनिंग यहाँ पर होती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना किस किस की ट्रेनिंग होती है। वडोदरा गुजरात में है, याद रखिए, इंपॉर्टेंट, 1930 में बना था। फिर गति शक्ति विश्वविद्यालय, इसको पहले हम क्या बोलते थे? National Rail and Transportation Institute बोलते थे। ये 2018 में बना है, याद रखिए। मनोज चौधरी वाइस चांसलर हैं इसके, वडोदरा गुजरात में है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर दो इंस्टीट्यूट और आते हैं हमारे, Jagjivan Ram Railway Protection Force Academy, ये कहाँ पर है? लखनऊ में, 1888 में बनी थी। सिविल सर्विस, सिविल सर्विस वालों को ट्रेनिंग देता है ये, ठीक है, याद रखिए लखनऊ में है प्रेजेंट। लखनऊ कहाँ पर है? यूपी में।
एन ए I R हम देख ही चुके हैं, वडोदरा गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली सुपरफास्ट ट्रेन है, which superfast train in India? कौन सी सुपरफास्ट ट्रेन थी इंडिया की? तो इसका करेक्ट आंसर है डेक्कन क्वीन सुपरफास्ट ट्रेन थी इंडिया की। जो डेक्कन क्वीन ट्रेन है वो फर्स्ट सुपरफास्ट ट्रेन थी इंडिया की, जिसको ऑपरेट करता है सेंट्रल रेलवे जोन। और ये पहली बार कहाँ, किस सिटी में चली थी? बॉम्बे से लेकर पुणे तक चली थी। कब चली थी? फर्स्ट जून 1930 में चली थी ये ट्रेन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये फर्स्ट सुपरफास्ट ट्रेन है इंडिया की, first long distance electric hail train है, मतलब जो भी जितना भी रूट है इसका इलेक्ट्रीफाइड रूट था उसमें चली थी। फर्स्ट वर्टिबुल ट्रेन है, मैंने कल बताया था आपको वर्टिब्यूल क्या होता है। वो फर्स्ट ट्रेन थी जिसमें वुमेन, जो वुमेन ओनली वुमेन कार होती है और वुमेन कोचेस होता है वो, और फर्स्ट ट्रेन थी जिसमें डाइनिंग चेयर थी और डाइनिंग कार थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, organisation of Indian railway into regional zone began in which year? क्षेत्रीय क्षेत्रों में भारतीय रेलवे का संगठन किस वर्ष शुरू हुआ? इसमें पूछा जो भी ऑर्गेनाइजेशन था इंडियन रेलवे का उसको जोन में कब कन्वर्ट करा था, तो इसका करेक्ट आंसर है 1951 में हमारे तीन जोन बने थे। याद रखना है इंडियन रेलवे के रीजनल जोन कब बनने, बनना स्टार्ट हुए थे? 1951 में तीन जोन बने थे हमारे। ये हमारा सेंट्रल जोन है, फिर साउथ जोन और ये हमारा वेस्ट जोन है। तो पहला जोन कब बना था हमारा? पहला जोन बना था फोर्टीन अप्रैल, फोर्टीन अप्रैल 1951 में। कौन सा? South zone. उसके बाद बना था साउथ जोन से आइए आप सेंट्रल जोन, सेंट्रल जोन बना था 5 नवंबर में और वेस्टर्न जोन भी बना था 5 नवंबर को। तो ऐसे याद रखिए, पहला जोन बना था, सबसे पहला जोन था हमारा साउथ जोन, फिर सेंट्रल जोन, तीसरा वेस्टर्न जोन। अभी 19 जोन है इंडियन रेलवे के। रेलवे जोन की बात करेगा कितने? 19 है और डिवीजन कितने? 70 डिवीजन है, तो ये भी याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which was the first fully air conditional train run between. इस क्वेश्चन में पूछा है जो पहली एयर कंडीशनल ट्रेन थी वो किसके बीच में चली थी? इसका करेक्ट आंसर है हावड़ा से लेकर दिल्ली तक चली थी फर्स्ट एयर कंडीशनल ट्रेन। जो हमारी फर्स्ट एयर कंडीशनल ट्रेन थी उसका नाम था कोलकाता दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस। ये फुल्ली एयर कंडीशनल ट्रेन थी, हाई स्पीड ट्रेन थी। और कब चली थी ये ट्रेन? थर्ड जो मार्च 1969 में ये चली थी हावड़ा से दिल्ली। 1450 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर किया था 17 घंटे 20 मिनट में। तो हावड़ा से दिल्ली चली थी पहली fully air conditional train. Important facts देखते हैं इंडियन रेलवे के बारे में। फादर ऑफ इंडियन रेलवे किसको बोलते हैं? डलहौजी जी को बोलते हैं हम। इंडियन रेलवे कंप्यूटराइज कब हो गया था? जो रिजर्वेशन होते हैं इंडियन रेलवे में वो कंप्यूटराइज कब हो गए थे? न्यू दिल्ली में हुए थे। कब? 1986 में। टॉयलेट कब इंट्रोड्यूस हुई थी इंडियन रेलवे में? तो 1909 में हुई थी टॉयलेट इंट्रोड्यूस इंडियन रेलवे में। Indian railway, Indian railway nationalise कब हुआ था? बहुत बार क्वेश्चन आता है, 1951 में हुआ था। हमारी चार साइट ऐसी है इंडियन रेलवे की जिसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का स्टेटस मिला है यूनेस्को द्वारा। तो कौन सी है? दार्जिलिंग हिमालय रेलवे। चार, तीन तो माउंटेन रेलवे हो गई, बहुत बार बता चुका हूं मैं आपको। तीन माउंटेन रेलवे है जिसमें एक दार्जिलिंग हिमालय रेलवे, नीलगिरी माउंटेन रेलवे और तीसरी है कालका शिमला रेलवे। और एक स्टेशन है, कौन सा station? Bombay C S M T, Chhatrapati Shivaji Maharaj terminus. इसको भी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का स्टेटस मिला है। ओल्डेस्ट स्टीम इंजन वर्ल्ड का कौन सा है? उसका नाम है फेरी क्वीन, जो पहली बार चला था दिल्ली से लेकर अलवर, जो कि राजस्थान में अलवर, उसके बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian railway was nationalised in which year? किस वर्ष भारतीय रेलवे का राष्ट्रीयकरण किया गया था? अभी बताया था मैंने 1951 में इंडियन रेलवे नेशनलाइज हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत कार का प्रशिक्षण किस संस्थान में किया जा रहा है। In which of the following institute the training of electric work is given? जो भी इलेक्ट्रिकल वर्कर होते हैं कौन से इंस्टीट्यूट में उसकी ट्रेनिंग होती है? तो Indian Institute of Mechanical and Electrical Engineering जो इंस्टीट्यूट है उसमें ट्रेनिंग होती है इलेक्ट्रिकल वर्कर की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा भारत का सबसे लंबा रेलवे क्षेत्र है? Which of the following longest railway zone in India? तो बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं, इसका करेक्ट आंसर है नॉर्थर्न रेलवे। हमारे 19 रेलवे जोन है। फर्स्ट रेलवे जोन अभी बताया था मैंने, southern railway zone first railway zone है जिसका हेडक्वार्टर है चेन्नई सेंट्रल। सेकंड था हमारा सेंट्रल रेलवे जिसका हेडक्वार्टर है Bombay C S M T Chhatrapati Shivaji Maharaj terminus. Third था वेस्टर्न रेलवे, तो वेस्टर्न रेलवे का हेडक्वार्टर है बॉम्बे चर्च गेट। ये तीन याद रखिए लाइन से, जो कि 1951 में बने थे। अब बाकी रेलवे जोन देखते हैं। हमने साउथ रेलवे जोन देख लिया, वेस्ट देख लिया। नॉर्थ रेलवे जोन है हमारा जिसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है। ईस्ट रेलवे जोन है जो ईस्टर्न रेलवे जोन है उसका हेडक्वार्टर फेयरली प्लेस कोलकाता में है। नेक्स्ट है साउथ सेंट्रल रेलवे जोन, दक्षिण मध्य रेलवे का हेडक्वार्टर है सिकंदराबाद। नॉर्थ सेंट्रल रेलवे उत्तर मध्य रेलवे का हेडक्वार्टर प्रयाग, प्रयागराज है जिसको हम पहले इलाहाबाद भी बोलते थे। वेस्ट सेंट्रल रेलवे पश्चिम मध्य रेलवे का headquarter Jabalpur. East central railway पूर्व मध्य रेलवे का हेडक्वार्टर हाजीपुर। आपको डायरेक्शन पता होना चाहिए, ये हमारा नॉर्थ है, साउथ ईस्ट और वेस्ट। ये हमारा नॉर्थ ईस्ट है, ये साउथ ईस्ट है, ये वेस्ट साउथ वेस्ट है और ये नॉर्थ वेस्ट है। तो अब हम देखते हैं जो हमारा नॉर्थ ईस्ट रेलवे है उस पूर्व उत्तर रेलवे उसका हेडक्वार्टर गोरखपुर में है और उसके आगे आप जाएंगे तो उसके बाद पड़ता है नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे जिसका हेडक्वार्टर गुवाहाटी में है। मालीगांव और गुवाहाटी में हेडक्वार्टर है north east frontier railway. South west railway की बात करते हैं, दक्षिण पश्चिम रेलवे जिसका हेडक्वार्टर है हुबली में। नॉर्थ वेस्ट की बात करते हैं, नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे उत्तर पश्चिम रेलवे जिसका हेडक्वार्टर जयपुर में है। साउथ ईस्ट रेलवे दक्षिण पूर्व रेलवे का हेडक्वार्टर है गार्डन रिच कोलकाता। और साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे की बात करेंगे जिसका हेडक्वार्टर बिलासपुर में है। नेक्स्ट आता है जो नावी मुंबई है, कोंकण रेलवे का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? नावी मुंबई में। तो कोंकण रेलवे भी रेलवे जोन के अंदर आता है जिसका हेडक्वार्टर नावी मुंबई में है। अब बचते हैं हमारे साउथ कोस्ट रेलवे दक्षिण तट रेलवे जिसका हेडक्वार्टर विशाखापट्टनम में और ईस्ट कोस्ट रेलवे जिसका हेडक्वार्टर भुवनेश्वर में है। तो जितने भी रेलवे जोन पढ़ाए मैंने, सेपरेट लेक्चर बनाया रेलवे जोन के ऊपर, वो लेक्चर भी आप देख सकते हैं, उसमें बहुत डिटेल में बात करी है मैंने। और अब बचा कोलकाता मेट्रो, जो कोलकाता मेट्रो है उसका हेडक्वार्टर भी कहाँ पर है? कोलकाता में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में मीटर गेज स्थायी तरीके से अपनाया गया। In India metre gauge permanently way was adopted in. जो मीटर गेज यूज होता है ना इंडिया में कब परमानेंट अपनाया गया? तो इसका करेक्ट आंसर है 1871 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, rail section is generally design by it. Rail अनुभव आमतौर पर किसके द्वारा नामित किया जाता है? जो रेल सेक्शन होता है ना किसके द्वारा डिजाइन किया जाता है, किसके अनुसार डिजाइन किया जाता है? इसका करेक्ट आंसर है वेट पर यूनिट लेंथ के माध्यम से रेल सेक्शन डिजाइन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेडक्वार्टर ऑफ कोलकाता मेट्रो। जो कोलकाता मेट्रो है वो हमारे 19 जोन में आता है, उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? अभी बताया था मैंने कोलकाता में है। कोलकाता मेट्रो कब स्टार्ट हुई थी? 1984 में, और ये इंडिया की फर्स्ट मेट्रो थी। अगर पूछेगा लॉन्गेस्ट रूट कौन सा है, कौन सी मेट्रो है जिसका जो रूट है ना वो लॉन्गेस्ट है, तो दिल्ली मेट्रो। दिल्ली मेट्रो का रूट लॉन्गेस्ट है। जो कोलकाता है उसमें दो रेलवे जोन का हेडक्वार्टर है। एक ईस्टर्न रेलवे जोन का हेडक्वार्टर है, दूसरा साउथ ईस्ट रेलवे का हेडक्वार्टर कोलकाता में है, और तीसरा कौन सा है, मेट्रो रेल, जो मेट्रो रेलवे है उसका भी हेडक्वार्टर कोलकाता में है। जैसे वेस्ट, वेस्टर्न और सेंट्रल रेलवे का हेडक्वार्टर कहाँ पर, बॉम्बे में। सेंट्रल रेलवे का हेडक्वार्टर है बॉम्बे सी एस एम टी में, और वेस्टर्न रेलवे का हेडक्वार्टर है चर्च गेट में। दोनों बॉम्बे में पड़ते हैं। ये पार्ट फिफ्थ था जो डीएफसी सीरीज है उसका। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल को हमारे। Thanks for watching MCQ IQ.